Good morning student, class 11th maths. हम कर रहे हैं चैप्टर नंबर 16 probability. आज हम सॉल्व करेंगे 16.2 एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर थर्ड इस वीडियो में। क्वेश्चन नंबर थर्ड आपके पास गिवन है, an experiment involves rolling a pair of dice and recording the number that come up. Describe the following event A such that. A case क्या देख के रखा है, the sum is greater than 8, सबसे पहला केस। बी केस क्या देख के रखा है, B is such that two occur on either die, मतलब दो कहाँ पर आना चाहिए, डाई के ऊपर। सी क्या देख के रखा है, the sum is at least 7। सी क्या है हमारे पास कि डाइस का जो सम है वो क्या होना चाहिए, कम से कम 7 होना चाहिए। And a multiple of 3, 7 and a multiple of 3 भी होना चाहिए। Which pair of this event are mutually exclusive, और साथ में जो भी पेयर्स है वो कैसी होनी चाहिए, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव। क्लियर। देखिए अब हम क्या करेंगे, सॉल्यूशन, राइट, सॉल्यूशन करेंगे। लेट अस एज्यूम that, सबसे पहले क्या एज्यूम करेंगे कि हमारे पास जो डाइज है उस डाइस के नंबर ऑफ टोटल केसेस क्या होते हैं। जैसे ही हम डाइस को थ्रो अप करेंगे तो हमारे पास पॉसिबल आउटकम्स कितने आएँगे, 1 comma 2 comma 3 comma 4 comma 5 and comma 6, यही आएँगे। Are the possible outcomes when the die is throw, मतलब हम डाई को थ्रो करेंगे तब डेफिनेटली हमारे पास क्या आएँगे, ये आउटकम्स आएँगे। In the question is given that pair of die is throw. Pair of die मतलब दो डाई का पेयर एक साथ थ्रो करेंगे तब नंबर ऑफ केसेस क्या होंगे, सैंपल स्पेस क्या होगा। So sample space will be क्या होगा, ये क्वेश्चन में गिवन है। तो जब हम दो डाई को थ्रो करते हैं तब टोटल नंबर ऑफ केसेस क्या आएँगे। तो देखो एक डाई के लिए हमारे पास केसेस क्या थे, 1 2 3 4 5 एंड 6, ये केसेस थे टोटल हमारे पास। अब हमारे पास ये केसेस के साथ दो डाई थ्रो करते हैं तो इतने एक डाई पे तो डेफिनेटली आएगी। हो सकता है पहले वाले डाई पे हमेशा 1 1 आए, राइट। तो 1 1, 1 2, 1 3, 1 4, 1 5, 1 6। अपन पीछे वाले को फिक्स कर देते हैं कि एक बार 1 2 3 4 आएगा, पहले वाले में हर पोजीशन पे 1 रख दिया। फिर हाँ हो सकता है पहले वाले के हर एक पे 2 आ जाए, 2 1, 2 2, 2 3, 2 4, 2 5, 2 6, राइट। यही होंगे टोटल केस।
या फिर हम पहली वाली पोजीशन पे थ्री फिक्स कर देते हैं, three one, three two, three three, three four, three five, three six. या फिर हम पहली वाली पोजीशन पे फोर फिक्स कर देते हैं, four one, four two, four three, four four, four five, four six, right. या हम पहली वाली पोजीशन पे फाइव फिक्स कर देते हैं, five one, five two, five three, five four, five five, five six, right. या हम पहली वाली पोजीशन पे सिक्स फिक्स कर देते हैं, six one, six two, six three, six four, six five, six six. मतलब टोटल नंबर ऑफ केसेस कितने हो गए, थर्टी सिक्स। मतलब दो डाई के टोटल केस हमेशा कितने हो जाएंगे, थर्टी सिक्स फिक्स है। हमेशा याद रखना कि नंबर ऑफ टोटल केसेस कितने हो जाएंगे जब भी दो डाई के बारे में बात करेंगे, ये रहेंगे। ये आपको कॉपी में नोट डाउन करना है और यही आपका क्या है, सैम्पल स्पेस है दो डाई को थ्रो करने के लिए। फर्स्ट केस क्या देख के रखा था, देखिए A the sum is greater than eight, मतलब दोनों डाई का सम क्या होना चाहिए, एट से बड़ा। दोनों डाई मतलब ये दोनों नंबर एक पेयर के, वन प्लस वन कितना हुआ टू। ऐसा हमें हर एक पेयर का चेक करना है और वो सम कैसा होना चाहिए, ग्रेटर देन एट, एट से बड़ा, एट भी नहीं चाहिए, राइट। तो देखिए ये वाली पेयर का सम कितना है, सिक्स प्लस टू एट, ये चाहिए क्या, नहीं। Five three, five plus three eight, ये भी नहीं। फोर प्लस फोर ये भी नहीं। थ्री प्लस फाइव ये भी नहीं। टू प्लस सिक्स ये भी नहीं। अब आप देखेंगे कि six comma three nine, right, मतलब यहाँ से लेके इतने बॉक्सेस है जिसका सम हमारे पास कैसा आएगा, ग्रेटर देन एट, एट से बड़ा। तो देखिए थ्री कॉमा सिक्स दिख रहा है, फिर है नेक्स्ट लाइन में फोर फाइव और फोर सिक्स, तो ये देखो फोर फाइव और फोर सिक्स ये रहा। फिर दिख रहा है फाइव फोर, ये रहा फाइव फोर, फाइव फाइव ये रहा फाइव फाइव, सिक्स फाइव सिक्स ये रहा फाइव सिक्स, फिर है सिक्स थ्री ये रहा सिक्स थ्री, सिक्स फोर ये रहा सिक्स फोर, सिक्स फाइव ये रहा सिक्स फाइव और ये सिक्स सिक्स दिख रहा है। तो ये मैंने कौन से लिखे है, ग्रेटर देन एट, जिसका सम कैसा है, ग्रेटर देन एट, एट से बड़ा। तो आप हमेशा इसे डायगोनल में सिलेक्ट कर सकते हो कि किसका sum greater than eight, greater than nine, greater than ten, greater than eleven और ट्वेल्व आ सकता है। तो ये है।
तो यहाँ पे आ जाएंगे पॉसिबल ग्रेटर देन एट के बाद हो सकता है नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व, ये सम है, राइट। सेकेंड केस क्या बोला है, two occur on the either die. Two कहाँ आना चाहिए, ऐसे कितने केसेस है जिसमें टू आ रहा है, देखिए टू वाला केसेस सारे ले लेंगे, रिपीट एक भी नहीं करेंगे, जिसमें हमारे पास कितना आ रहा है, टू आ रहा है, राइट। तो देखिए two one two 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 three two four two five two six, साथ में ये वाले केसेस जिसमें टू आ रहे हैं। तो देखिए ये वाला केस ऐसा है जो दोनों में आ रहा है, तो इसको एक ही बार हम लिखेंगे, राइट, एक ही बार लिखेंगे। तो देखिए ये वन टू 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 आ रहा था वापस से, तो ऑलरेडी लिखा हुआ है, three two four two five two six two, right. मतलब ये वाले केसेस है जो दोनों तरफ आ रहे हैं, मतलब ये टू, एक ये वाली लाइन में भी टू आ रहा है और ये वाली लाइन में भी। तो in this conditions possibilities are this there that the number two will come on either first die और सेकेंड डाई और the both the die simultaneously. हो सकता है पहली वाली डाई पर आ रहा हो, हो सकता है दूसरे डाई पर आ रहा हो, या फिर दोनों पर भी आ सकता है। सी केस क्या दे के रखा है, the sum at least seven, कम से कम सेवन होना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा कितना भी चलेगा। तो एटलीस्ट सम क्या होना चाहिए, सेवन, और साथ में क्या होना चाहिए, एटलीस्ट सेवन और साथ में मल्टीपल ऑफ थ्री, दोनों का प्लस भी क्या होना चाहिए, मल्टीपल ऑफ थ्री। तो सम ऑफ सेवन वाला पार्ट कहाँ पर है, ये रहा, मैंने डायगोनल बनाया, ये वाला जो ट्रायंगल बना है ये वाले में सब है सम ऑफ सेवन और उससे बड़े, राइट। और बट उन दोनों का हमारे पास क्या आना चाहिए, मल्टीपल ऑफ थ्री। तो सेवन एट नाइन टेन इलेवन और ट्वेल्व, तो मल्टीपल ऑफ थ्री ये दोनों ही रहेंगे, राइट। तो थ्री वाले केसेस कौन से, ये वाले जिस पे लाइन खींच दी। तो देखिए three six four five five four और थ्री सिक्स थ्री, चार केसेस है। और ट्वेल्व वाले का कितना केसेस है, केवल एक, सिक्स कॉमा सिक्स। बाकी में सम ऑफ मतलब मल्टीपल ऑफ थ्री आएंगे क्या, नहीं आएंगे, मतलब ये सारे सम क्या हो गए, रिजेक्ट हो गए। तो सम के लिए केवल एक ये डायगोनल वाली लाइन जो जिसमें चार एलिमेंट दिख रहे पेयर के, और एक सम ऑफ ट्वेल्व, यही है क्या है, मल्टीपल ऑफ साथ में three, at least sum of, uh, seven भी है और साथ में ग्रेटर देन सेवन भी है, एटलीस्ट सेवन भी है और साथ में मल्टीपल ऑफ थ्री भी है। So the sum can be only nine and twelve, जो कि मैंने आपको क्लियर बता दिया, राइट।
अब हमें क्या पता करना है, देखिए now we, we shall find pair of this event are mutually exclusive और नॉट, है या नहीं है। तो हम एक एक करके चेक करेंगे, राइट। देखो ए इंटरसेक्शन बी, ए क्या देके रखा है ये और बी, इसमें से कोई भी एक एलिमेंट कॉमन दिख रहा है। देखो इसके हर एक एलिमेंट में टू दिख रहा है बी वाले में, ए वाले में कहीं पे भी टू दिख रहा है क्या? नहीं, मतलब टू वाला एक भी पेयर इसमें इंक्लूड नहीं है। इट मीन्स इनका इंटरसेक्शन में क्या आएगा, फाइव, और जिसमें फाइव आता है दो सेट के बीच में वो क्या होता है, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव। तो since there is no common element in A and B, therefore A and B are mutually exclusive, right. ये हो गया फर्स्ट। अब बी एंड सी में देख लेते। सी में कितने, थ्री सिक्स, इसमें है क्या, बी में नहीं, फोर फाइव इसमें भी नहीं है, फाइव फोर नहीं है, सिक्स थ्री नहीं है, सिक्स सिक्स नहीं है। मतलब बी और सी में भी एक भी पेयर ऐसा नहीं है कि जो कॉमन हो। तो देखिए since there is no common element between, therefore B and C are mutually exclusive. अब ए और सी हम देख लेते हैं। ए और सी, ए और सी में हमारे पास कितने एलिमेंट कॉमन है, ए में और सी में देखो थ्री कॉमा सिक्स है, फोर कॉमा फाइव ये भी है, फाइव फोर ये भी है, सिक्स थ्री ये भी है और सिक्स सिक्स ये भी है। मतलब सी का हर एक एलिमेंट ए में अवेलेबल है, कॉमन है, राइट। तो देखिए ये सारे एलिमेंट मैंने लिखे हैं, three six four five five four six three six six, ये सारे एलिमेंट क्या है, कॉमन है। अब बताओ अगर ये एलिमेंट अवेलेबल है तो ये क्या इनका इंटरसेक्शन फाइव आएगा क्या, नहीं, इसलिए मैंने लिखा नॉट इक्वल्स टू फाइव। और अगर इन दोनों में एक भी एलिमेंट कॉमन है तो ये म्यूचुअली एक्सक्लूसिव नहीं है। तो हम लिखेंगे since A and C has common element, मतलब बहुत सारे कॉमन एलिमेंट है, therefore A and C are mutually exclusive, is not mutually exclusive हो जाएगा, आर इज नॉट, नॉट लगा लेना, इज नॉट, ये म्यूचुअली एक्सक्लूसिव नहीं है। और ये क्या हो गया हमारे लिए आंसर्स। Thank you.